नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके पसंदीदा होम्योपैथिक यूट्यूब चैनल पे। मैं Dr. Vipul Kumar आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, हमने शुरू की है नोजोड्स एंड सार्कोड्स की एक श्रृंखला। इस श्रृंखला के तहत हम विविध नोजोड और सार्कोड्स के बारे में चर्चा करते हैं और इसी तहत हम आज बात करने वाले एक और नोजोड के बारे में जिसका नाम है वैक्सीनिनम। तो आज के इस वीडियो में जानेंगे कि कौन-कौन से लक्षण होते हैं जिसके अंदर ये दवा हम बखूबी यूज़ कर सकते हैं, कौन-कौन सी क्लिनिकल कंडीशंस है जिसमें इस दवा का उपयोग हमें ज़्यादातर देखने को मिलता है और कौन सी पोटेंसी है जिसमें हमें इस दवा को इस्तेमाल करना चाहिए। इन सभी के बारे में आज विस्तार से चर्चा करेंगे। तो बिना किसी देरी के हमारा वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध रहेगा कि यदि आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ वो जो बेल आइकन का बटन दिख रहा है उसे भी दबा दीजिए, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं वैक्सीनिनम के बारे में। वैक्सीनिनम एक बहुत ही डीप एक्टिंग नोजोड है। अब नाम थोड़ा सा कंफ्यूजिंग सा लगता है कि ये आखिर है क्या वैक्सीनिनम, ये तो ना किसी वायरस का नाम है ना ही कोई टिश्यू का डिस्चार्ज लगता है, तो ये है क्या वैक्सीनिनम और ये नोजोड कैसे? तो मैं बता देना चाहता हूँ यहाँ पे ये जो दवा बनती है ये बनती है स्मॉल पॉक्स वैक्सीन से। जो स्मॉल पॉक्स के लिए वैक्सीन यूज़ होता है उसको पोटेंटाइज करके हम ये दवा बनाते हैं और इसका नाम हमने वैक्सीनिनम रखा है। इसीलिए ये जो दवा है ये काफ़ी क्लोजली रिलेटेड है टू एक दूसरे नोजोड से जिसका नाम है वेरियोलिनम, जो कि स्मॉल पॉक्स वायरस से बनती है। तो वेरियोलिनम और वैक्सीनिनम काफ़ी क्लोजली रिलेटेड हमें देखने को मिलती है। और एक तीसरी दवा है जिसका कॉमन नेम है ग्रीस ऑफ हॉर्स, हमने ये ऑलरेडी डिस्कस किया है, जिसे हम कहते हैं मेलेंड्रिनम। तो ये तीनों ही दवाइयाँ काफ़ी क्लोजली रिलेटेड है और जब हमें लक्षण देखने को मिलते हैं तो तीनों में डिफ्रेंशिएट करना काफ़ी ज़रूरी होता है। तो तीनों दवाइयों को आपको पढ़ना काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो वैक्सीनिनम हो, वेरियोलिनम हो या मेलेंड्रिनम हो, यदि आपके कंसेप्ट क्लियर है, आपको पता है कौन सी जगह पे हमें कौन सी दवा इस्तेमाल करना है, तो आप कभी कंफ्यूज नहीं होंगे और आपको मैक्सिमम रिजल्ट मिलेंगे। बहरहाल बात करते हैं वैक्सीनिनम के बारे में। वैक्सीन पॉइजन जो होता है या कोई भी वैक्सीन जो हम लेते हैं, कई बार आ, उसके बैड इफेक्ट हमें देखने को मिलता है, एक क्रॉनिसिटी हमें डेवलप होती हुई देखने को मिलती है, जिसे हम कहते हैं वैक्सीन डज नॉट टेक हम कहते हैं, यानी वैक्सीन का रिएक्शन नहीं आता है, वहाँ पे जो व्हील डेवलप होना चाहिए होता है वो कई बार कोई कोई भी वैक्सीन नहीं अगर काम करती है ठीक तरह से तो हमें वो आ, हम कहते हैं कि वैक्सीन डिडंट टेक, तो वैक्सीन का रिएक्शन बॉडी के ऊपर नहीं देखने को मिलता है, जिसकी वजह से हो सकता है कि वैक्सीन का पूरी तरह से एक्शन नहीं हुआ हो। तो इस टर्म को एक नाम दिया है डॉक्टर बर्नेट ने, जिसे हम जिसके अंदर हमें पुरानी बीमारियां लोगों के अंदर देखने को मिलती है, और इसको टर्म किया है वैक्सीनोसिस। तो वैक्सीनोसिस के लिए ये बहुत ही अच्छी दवा है वैक्सीनिनम।
वैक्सीनोसिस एक ऐसी कंडीशन होती है जिसे हम साइकोटिक माइज्म में कंसिडर करते हैं, इसीलिए वैक्सीनिनम भी साइकोटिक माइज्म के अंदर ज़्यादातर यूज़ होती हुई हमें देखने को मिलती है। अब यहाँ पे इस वीडियो के अंदर सोरा सिफिलिस साइकोसिस को एक्सप्लेन करना थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा, लेकिन आपको एक चीज़ ध्यान में रखना है कि कभी भी यदि माइज्मेटिक ब्लॉकेड आता है और आप कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन दे रहे हैं इंटरकरेंटली, आपने नोजोड भी दिया है लेकिन काम नहीं कर रहा है, तो एक बार यदि साइकोटिक ब्लॉक आपको फील हो रहा है तो आप वैक्सीनिनम के बारे में सोच सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं कि इसमें लक्षण हमें क्या-क्या देखने को मिलता है। सबसे पहले बात करते हैं इसके मेंटल्स की। मानसिक तौर पे जो पेशेंट होता है, रोगी होता है, उसकी क्राइंग टेंडेंसी हमें देखने को मिलती है। छोटी-छोटी बातों पे रोना और रोते रहना की हमें एक टेंडेंसी रोगी के अंदर देखने को मिलती है। इसके अलावा बहुत ही ज़्यादा इल ह्यूमर्ड होता है और नींद ठीक तरह से नहीं आती है, बहुत ही रेस्टलेस नींद हमें रोगी की देखने को मिलता है, करवटें बदलते रहता है और थोड़ी-थोड़ी बात पे उठता है और थोड़ा सा इल ह्यूमर्ड होता है, यानी आजू-बाजू में आसपास में जितने भी लोग होते हैं उनके ऊपर चिड़चिड़ करना, चिल्लाना, चीखना, डांटना, इस तरह का स्वभाव हमें रोगी का अक्सर देखने को मिलता है। इसीलिए कई बार हमें ये नर्वस डिप्रेशन के अंदर भी पेशेंट जाता हुआ देखने को मिलता है, तो थोड़ा सा डिप्रेसिव टाइप का भी हमें देखने को मिलता है। इसके अलावा पेशेंट बहुत ही ज़्यादा इम्पेशेंट होता है, उसके अंदर कोई सबूरी नाम की चीज़ नहीं होती, बहुत ही ज़्यादा बेसब्री हमें पेशेंट के अंदर होती हुई देखने को मिलती है, बहुत ही ज़्यादा चिड़चिड़ा होता है और आ, कोई चीज़ कोई कुछ कुछ भी कर रहा हो तो उस चीज़ से ये खुद ही अफेक्ट होके चिड़चिड़ होना शुरू हो जाता है। यदि कहीं दूर पे कोई डीजे बजा रहा हो और उसकी हल्की सी भी आवाज़ इसके कानों पे आ जाती है तो ये खुद ही चिड़चिड़ करना शुरू कर देता है। तो इस तरह का थोड़ा बहुत स्वभाव हमें वैक्सीनिनम का देखने को मिलता है। इसके अलावा बहुत ही ज़्यादा एक मॉर्बिड फियर होता है स्मॉल पॉक्स या चेचक हो जाने का। पेशेंट को ऐसा लगता है कि उसे स्मॉल पॉक्स हो जाएगा या चेचक हो जाएगा, थोड़ा सा भी फोड़ा हो जाता है, थोड़ा सा भी बुखार आ जाता है तो उसको लगता है कि माता आ गई, चेचक आ गया, चेचक की बीमारी हो गई है या स्मॉल पॉक्स हो गया। तो मॉर्बिड फियर हमें रोगी के अंदर स्मॉल पॉक्स का होता हुआ देखने को मिलता है। इसके अलावा पेशेंट थोड़ा सा कंफ्यूज्ड हमें देखने को मिलता है। पेशेंट को जब कोई चीज़ का नाम याद करना होता है तो उस समय पे उस चीज़ का नाम उसे याद नहीं आता है, तो थोड़ी सी कंफ्यूज स्टेट हमें रोगी के अंदर देखने को मिलती है। ये सभी स्वभाव स्वाभाविक तौर पे मानसिक तौर पे हमें ये सभी लक्षण रोगी के अंदर देखने को मिलते हैं। चलिए बात करते हैं स्किन के ऊपर। हमें स्किन के ऊपर बहुत ही अच्छे एक्शन इस दवा के देखने को मिलते हैं। स्किन के अंदर अलग-अलग तरह के इरप्शंस हमें होते हुए देखने को मिलेंगे।
ऐसा लगता है जैसे उस इरप्शन में से पानी निकल रहा हो, जैसे छाले छाले गिर जाते हैं जिसमें से पानी निकल रहे होते हो। जिस तरह के स्मॉल पॉक्स के अंदर, वेरियोला के अंदर हमें छाले देखने को मिलते हैं, उसी ठीक उसी तरह के छाले हमें स्किन के ऊपर अलग अलग कंडीशंस में आते हुए देखने को मिलता है, चाहे वो एक्जिमा हो, चाहे कोई और स्किन की कंडीशन हो, तो फंगल इन्फेक्शन हो, तो ऐसी कंडीशंस में इस तरह के हमें इरप्शंस यहाँ पे वैक्सीनिनम के अंदर देखने को मिलते हैं। इवन हमें पिंपल्स के अंदर ये मेडिसिन इंडिकेटेड देखने को मिलती है। पिंपल्स भी हमें काफ़ी सूखे और ड्राई और हॉट पिंपल्स हमें देखने को मिलते हैं, जिसमें से इस तरह का पानी निकलता हुआ हमें देखने को मिलता है। तो ऐसे पिंपल्स भी यदि किसी के अंदर है तो हम वैक्सीनिनम के बारे में सोच सकते हैं। इसके अलावा पेशेंट काफ़ी चिली होता है, उसे बहुत ही ज़्यादा ठंड लगते रहती है, ठंड बिल्कुल भी सहन नहीं होती है, हमेशा कुछ ना कोई चीज़ वो ओढ़ के रहता है। तो ये सभी लक्षण हमें देखने को मिलते हैं। इसके अलावा बहुत ज़्यादा पेट फूला फूला सा लगेगा, इनडाइजेशन सा हमें पेशेंट के अंदर देखने को मिलता है। पाचन क्रिया जो होती है वो स्लो हो जाती है और इसीलिए डिस्टेंशन, एब्डोमिनल डिस्टेंशन, पेट फूगा फूगा सा पेशेंट को लगते रहता है। पेशेंट के अंदर हमें सूखी खांसी जिसे हम वूपिंग कफ कहते हैं वो भी देखने को मिलेंगी। उसके लिए भी वैक्सीनिनम बहुत अच्छी तरह से काम करती है, खासकर ठंडी के दिनों में जहाँ पे ठंड पेशेंट को सहन नहीं होती है, वहाँ पे यदि वूपिंग कफ हो जाता है तो हम इस दवा के बारे में सोच सकते हैं। इसके अलावा पेशेंट के अंदर सिर दर्द हमें बहुत ही टिपिकल देखने को मिलता है, बहुत ही ज़्यादा सिर दर्द हमें फोरहेड के अंदर देखने को मिलता है। ऐसा लगता है पेशेंट को कि सिर के दो हिस्से हो जाएंगे, यहाँ नाक के रूट से लेके तो ऊपर तक के, ऐसा लग, एक लाइन ड्रॉ करने के बाद में ऐसा लगता है पेशेंट को कि यहाँ पे ये दो हिस्से यहाँ पे बीच में से सिर फट जाएगा, इस तरह का सिर दर्द हमें होता हुआ देखने को मिलता है। आ, इसके अलावा आंखों के अंदर भी बहुत ज़्यादा दर्द हमें पेशेंट के अंदर देखने को मिलता है, आंखें काफ़ी कमज़ोर हमें रोगी की देखने को मिलती है। बहुत ही अच्छी दवा है और ये चीज़ ख्याल में रखना, बहुत ही अच्छी दवा है। यदि कोई वैक्सीन ले लेता है और उसको केराटाइटिस यदि हो जाता है तो केराटाइटिस यानी क्या? केराटाइटिस यानी आंखों की वो कंडीशन होती है जहाँ पे हमको कॉर्निया के अंदर इन्फ्लेमेशन देखने को मिलता है। तो आंखों के दो हिस्से होते हैं, स्क्लेरा होता है और कॉर्निया होता है। स्क्लेरा सफ़ेद हिस्सा होता है, कॉर्निया हमारी आंखों की पुतली होती है। तो वहाँ पे यदि कोई इन्फ्लेमेशन हो जाता है तो उसे हम केराटाइटिस कहते हैं। तो कोई यदि वैक्सीन ले लेता है, चाहे कोई भी वैक्सीन हो, किसी भी वैक्सीन लेने के बाद में, वैसे तो होम्योपैथी में बैड इफेक्ट ऑफ वैक्सीन के लिए बहुत सारी दवाई है, थुजा है, सिलिशिया है, बहुत सारी दवाई है, लेकिन एक ये टिपिकल है। यदि वैक्सीन लेने के बाद में किसी के आंखों के अंदर इरिटेशन हो रहा है, केराटाइटिस हो रहा है, यहाँ पे आंखों की पुतली के ऊपर छाले जैसे गिर रहे हैं, तो आपकी दवा होनी चाहिए वैक्सीनिनम। वैक्सीनिनम ऐसी कंडीशन को चुटकियों में ठीक कर देंगी। तो ये आपको लक्षण बहुत अच्छी तरह से ध्यान में रखना है, नोट करके रख लीजिए। ये लक्षण बहुत ही आ, बहुत कम लोग हैं, बहुत कम इवन टेक्स्ट बुक है जिसके अंदर ये डिस्क्राइब्ड है। मेरे पास में यहाँ पे एलेंस की नोजोड्स की मटेरिया मेडिका की बुक है, उसके अंदर ये सिम्टम मुझे देखने को मिल रहा है। तो बहुत ही टिपिकल है, बहुत ज़्यादा टेक्स्ट बुक्स के अंदर भी ये डिस्क्राइब्ड मुझे देखने को नहीं मिला। इसके अलावा नाक के लिए भी बहुत अच्छी दवा है। यहाँ पे रूट ऑफ नोज के अंदर हमने देखा था कि यहाँ से हेडेक होता है और सिर दो हिस्सों में फट रहा है, इस तरह का दर्द हमें देखने को मिलता है। ठीक उसी तरह नाक फूटने के लिए भी ये बहुत अच्छी दवा है। जब भी नाक फूटेंगी तो यहाँ पे एकदम यहाँ पे रूट ऑफ नोज के अंदर पेशेंट को ऐसा लगेगा कि कॉन्स्ट्रिक्शन हो रहा है, यहाँ की जो जगह है वो दब रही है और फिर नाक फूटता हुआ हमें देखने को मिलता है। खासकर ये भी नोट कर लीजिए, मीट खाने के बाद में यदि कोई मीट खाता है, हेवी मीट खाने के बाद में इस तरह का नाक फूटने का लक्षण यदि देखने को मिलता है तो वैक्सीनिनम के बारे में आपको ज़रूर सोचना है। बहुत कम होम्योपैथिक मटेरिया मेडिका के अंदर ऐसी दवाई या ऐसे डिस्क्रिप्शन आपको देखने को मिलेंगे। तो ये दो लक्षण आपको ध्यान में ज़रूर रखना है। लास्टली ये मेडिसिन बहुत अच्छी दवा है यदि आप प्रोफिलैक्टिक के तौर पे यूज़ कर रहे हो in cases of small pox. यदि स्मॉल पॉक्स है, किसी एरिया में बहुत ज़्यादा रोगी हमें स्मॉल पॉक्स के देखने को मिल रहे हैं तो वहाँ पे प्रोफिलैक्टिक के तौर में हम वैक्सीनिनम दे सकते हैं। और ऐसा देखा गया है कि वैक्सीनिनम प्रोफिलैक्टिकली जहाँ जहाँ पे हम देते हैं वहाँ वहाँ पे स्मॉल पॉक्स का जो प्रचार प्रसार है वो हमें कंट्रोल में आता हुआ देखने को मिलता है। तो ये था वैक्सीनिनम के लक्षणों के बारे में, क्या-क्या लक्षण हमें रोगी के अंदर देखने को मिलेंगे ये सभी हमने डिटेल में डिस्कस किया। अब इसे लेना क्या है इससे, यदि आप प्रोफिलैक्टिक के तौर पे दे रहे हो, ऐसे एरिया में दे रहे हो जहाँ पे स्मॉल पॉक्स नहीं होना चाहिए, वहाँ पे हम मोस्टली वैक्सीनिनम के वन एम के डोजेस देते हैं। वन एम के तीन से चार डोजेस देने के बाद में पेशेंट को छोड़ देते हैं। वहाँ से हम ये कंसिडर करते हैं कि पेशेंट के अंदर प्रोफिलैक्सिस डेवलप हो जाएगा, वो उसकी इम्यूनिटी काम करेंगी और उसे स्मॉल पॉक्स नहीं होगा। यदि किसी के अंदर बैड इफेक्ट ऑफ वैक्सीन के बाद में हमें लक्षण देखने को मिल रहा है, नाक फूटने का लक्षण हो मीट खाने के बाद या फिर वैक्सीन लेने के बाद में आंखें आई हो किसी के, तो ऐसे रोगियों के अंदर हम इस दवा को 200 पोटेंसी में यूज़ करते हैं। 200 पोटेंसी में दो दो बूंद सुबह शाम हम अक्सर देते हैं। स्किन की जो कंप्लेंट्स होती है उसके अंदर यदि हम ये दवा यूज़ करते हैं तो मोस्टली हम यूज़ करते हैं वैक्सीनिनम सिक्स सिक्स पोटेंसी के अंदर हम यूज़ करते हैं, दो दो बूंद सुबह शाम कंटिन्यूसली स्किन के ऊपर की कंडीशन के आ, अंदर हम ये दवा यूज़ करते हैं। तो इस तरह से अलग अलग पोटेंसी में अलग अलग क्लिनिकल कंडीशन को देखते हुए और इंटेंसिटी को जज करते हुए हम thirty two hundred one M के अलग अलग पोटेंसीज में इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। जाते जाते बता देना चाहता हूँ कि वो कौन कौन सी क्लिनिकल कंडीशन है या कौन कौन सी डायग्नोसिस है जिसके अंदर हमें ये दवा काम करते हुए देखने को मिलती है। तो सबसे पहले तो किलोइड के अंदर हमें ये दवा काम करते हुए देखने को मिलती है। इक्जिमा, जैसे हमने ऑलरेडी बताया, स्किन के ऊपर बहुत अच्छी तरह से काम करती है, तो स्किन के ऊपर इक्जिमा यदि हो गई तो उसके अंदर बहुत अच्छी तरह से ये दवा काम करती है। लेप्रसी के अंदर हम इस दवा को नहीं सोचते, लेप्रसी के अंदर बहुत अच्छी तरह से ये दवा काम करती है। इसके अलावा नेफ्राइटिस, स्मॉल पॉक्स या ट्यूमर्स के अंदर भी हमें ये दवा काम करती है देखने को मिलती है। वूपिंग कफ के अंदर बहुत ही अच्छी तरह से ये दवा काम करती है। ये सभी चीज़ें तो है ही, साथ में वैक्सीन लेने के बाद में यदि किसी के अंदर हमें बैड इफेक्ट ऑफ वैक्सीन देखने को मिलता है और वैक्सीन ने टेक नहीं किया है और एक क्रॉनिक सी कंडीशन पेशेंट के अंदर डेवलप हो गई, पुरानी सी बीमारी हो गई है जो ठीक ही नहीं हो रही, इस तरह का कंडीशन यदि वैक्सीन लेने के बाद हमें देखते डेवलप होता हुआ देखने को मिलता है, जिसे हम वैक्सीनोसिस कहते हैं, तो उस क्लिनिकल कंडीशन के अंदर भी हम वैक्सीनिनम के बारे में सोच सकते हैं। बहुत अच्छी तरह से ये दवा ऐसी कंडीशन को भी ट्रीट करेंगे। तो ये थी हमारी आज की दवा वैक्सीनिनम। आई होप कि मैंने यहाँ पे जो एक्सप्लेनेशन दिया है ये आपको पसंद आया होगा। बहुत ही सिंपली और बहुत ही शॉर्ट में मैंने वैक्सीनिनम को एक्सप्लेन किया है। आशा करता हूँ इसी तरह से आप मुझे फॉलो करते रहेंगे। अगले वीडियो में इसी तरह का कोई इंटरेस्टिंग सा टॉपिक लेके आपके सामने फिर से हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए आप सभी की अच्छा तो जय हिंद, जय भारत।